सबसे बड़ी बात है बिल्कुल हम लोग कोई डिक्ष्णरी या बुक नहीं उठा रहे हैं जिससे हम लोग सीधा रटकना चालू कर रहे हैं डिसकस करके हम लोग ज्यादा समझ पाते हैं उसको ज्यादा लॉंग टाइम तक हम लोग कर सकते हैं यह चीज़ इसका डिसके हैं अर इसक रहे है अर चलिए बात करते हैं हम लोग पहले इसके अपने वर्व की जिसे हम लोग आज ही याद रखेंगे तो चलिए फर्स्ट नंबर आज का है आज का आपका प्रे देखिए इसमें बता दू इसमें आपको अल्फाबेट से नहीं मिलेगा ठीक है क्योंकि अल्फाबेट से यह का हम लोग चल रहा था लेकिन हमने सोचा वह तो डेक्शनरी है चलती रहेगी लेकिन हम लोगों ने अभी अगस्त आ गया है तो हम लोग इ करने का टाइम फिर जा गया क्योंकि वह जो होते हों डेली यूजफूल थे ठीक है और दिक्शनरी वाला तो हम लोगों का चलता ही रहेगा तो एक बार हम लोगी पुराना जो हम लोगोंने लगभाग छे साथ साथ सो किया था उसको फिर हम लोग पूरे अगस्त हम लोग र याद किया था अब आपको यह ट्राइग करना है कि आपने जो पहले याद किया था आपको अभी भी वह याद है यह फिर आप उसको ज्यादा अच्छे से याद कर पा रहे हैं यह आपको डिफरेंस लगेगा गरंटी के साथ चलिए बात करता हमने पहला है पी आर एवाई प्रे यानि प्रात्ना करना ही मैंने आपको पताया था फर्स्ट वर्ड ही था यह ठीक है बिलकुल यह हमारी फर्स्ट वर्ड थी जिसमें हम लोगों ने यह सारी चीजे देखा था प्रे यानि कि आपका प्रात्ना करना यह आप लोगों को पता है ठीक है यह हम लोग पहले एडी डी लगेगा और आपका second and third form create हो जाएगा प्रेड प्रेड हो जाएगा प्रात्ना करना यानि कि हम जब हम लोग भगवान से या किसी से प्रात्ना करते हैं तो प्रे कहलाता है ठीक है बिल्कुल अगला हमारा है भाई सेकंड नंबर employer I-M-P-L-O-R-E employer मतरा होता है याचना करना यानि कि बिंती करना किसी से को होता है याचना करना या फिर आप गुहार लगाना भी ख लिया हम थैक इम-P-L-O-R-E इसको जगह second and third form implored deplored d लग जाएगा क्लियर है यास इंप्लोड हो जाएगा अगला बात करें हम थर्ड नंबर की वर्शिप टीक है W.O.R.S.H.I.P. वर्शिप मतब होता है पूजा करना क्या होता भई पूजा करना होता है आपको क्लियर है यस तो पूजा करना जिसे हम लोग ही यह हमारे यहां है भगवान किसी दिन में अपने रोम का टूर कराऊंगा आपको क्लास यह अपने इस्टूडियो का चली बात करते हैं हम लोग के हम लोग जब पूजा करते हैं तो वही वर्शिप मतब पूर्जा करना होता है भगवान की ज है यास बात करते हम लोग की हमारा है फोर्थ नंबर अडी ओ और या डूँर मतलब होता है आपका पूजना मतलब जिसकों हम पूजा करते हैं याझनी कि ढ़्या ना है आपका ए यह वर्व हो गयाई से पूजा करना वह भह भी वार है पूजना नहीं करना मत पूजा करना होता है ठीक है तो आपका हो जाएगा इसमें डी लग जाएगा हमारा तो आपका हो जाएगा इसको देखते हैं इसको देखते हैं घ्रना अत्वा नफरत करना ठीक है आप लों कि आई हेट यू और विल्कुल जोस एगा हमीं है तो यह तो यह होता है फिप्टी से लगबागव फिप्टी शिक्ष्टी पर्सन और किसी से नफरत करते हैं तो आप हेट कि इसको तो बिल्कुल कोई चांस नहीं इसको नफरत ही अब रहेगा के वला बहुत बड़ी गल्ती कर दी इसने यह साथ धोखा ने दिया आई हेट यू चले वह बात करते हो थी बहाद नफरत करना हुए नफरत करना जब आप किसी से आधे गुस्सा हो आधे नफरत करते हो तो वह इसका यूज करना बहुत ज़्यादा करते हो तो फिर आप बहुत नफरत करना है नहीं अभार का यूज करना ठीक है बिल्कुल तो हेट हो गया आपका अभार हो गया क्लियर है यस अब हम बात करते हैं अभार के सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म की तिसमें अभाई सब्सक्राइब करते हैं बात करते हैं इस फीक यानी होता भाई की क्या रहा हूं वही चीज तो इसका हो जाता आपको याद होगा बहुत यह नहीं आपका second and third form क्या होता भई इस पोकें इंगलिस आप लोग कहते हैं तो वही होता है हमारा speak spoke spoken ठीक है यह आपका spoken बना ठीक है बिलकुल बात करते है टाप की टी एल के boson he Kollege जाता है आपका बात करना दिया गया क्या दिया अब करना धिया गया है जिसमें हम लोग देखें लिग ठीक है बढ़रा चलए center चीज हमने कभी पढ़ा था इसका सेकंड फॉर्म को जाएगा वह एड़ी लग जाएगा टॉक्डू टॉक्डू जाएगा क्लियर है यस बात करते हम से की क्या बात करते नाइन्थ नंबर की ठीक है नाइन्थ नंबर में आपका दिया गए है यास एवाई से मतलब होता है कहन चक्राइब लगर क्या होता है कहना जिस्ते मेरे को कुछ आप से आपसे कहना रहता तो से से है ना इसकी सेंड फॉर्म फॉर्म यानि होता है बताना bracket ना to से इन हो गया डिल SOUND क्या हो गया आपका बताना हो अब इसके second, third फाप की बात करें तो यहाँ पर आपको हो जाएगा by told tell, told, told, clear है yes ति हमारा हो गया told जिसमें आम लोगों ने यह सारी चीजें देख ली good, yes अब हम बात करेंगे आपके हमने जो आपसे उस दिन पूछा था कुछ बच्चों ने reply दिया है उस reply को हम लोग देखते हैं किसने किसने सही दिया था जो मने पिछली वीडियो में आपसे पूछा था ठीक है? बिल्कुल ता यह चली देखते हैं यह देखे आपके यह हमारी 30 जुलाई की है 31st को नहीं आप आई थी तो 30 ही देख लेते हम लोग जुलाई 18 कमंठे काफी अच्छा है इसमें मैंने आपसे पूछा था फ्लिकर क्या पूछा था भाई फ्लिकर विंज क्या होता है? पूछा था फ्लिकर या फ्लिकर या फ्लिकर यानि क्या होता है? ठीक है? यह मैंने आपसे पूछा था सर मैंने यह वाले वर्ड को नोट कर लिया है गुड है ना फ्लिकर यानि टिम्टी माना मैंने आपको हिंट भी दिया था कि ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार यह एक वयम बनी हुई जिसमें टिम्टी माना तारे से रिलेटर ठीक है गुड चलिए भई धन्वाद आगे बा सर यह मैं बुक से मिला है सिवंति वारी गुड नहां अमर ने कहा सर मैं अच्छा तनुस्का सिंग कहती है कि भाई फ्लिकर का मतलब टिम्टी माना होता यह वर्ड मैंणे यू डिक्ष्णरी में सर्च करें इच्छा इनके पास माइल में यू डिक्ष्णरी है ठीक है उससे सर्च करना असान होता है थोड़ा गूगल में चाहना इसमें काप्री चीज़े मिल जाती है यहां पर स्रियांस ने कहा सर्फ लिकर का मतब टिम्टी माना होती है होती नहीं बेटा होता है ठीक है विलकुल आप उसके लड़की बना दो हां जेंडर इचंज कर दो हां खैर मजा चला चल अचला लोगजबत देखते हैं यहां पर सब्सक्राइए ने कहां सबीट हर घंच को You अग्लोग थेिए तिम ऋमाना गदख लोकिन और आज का जो हमारा है कैरी वहाला जो आप मैत में कैरी लेते हो यह कारे वह सेम रही है दोनों शेंस समय जो लोग लेते हैं ना उसमें वैसे ही वहीं है रही में क्या वर्ड तो वर्ड होता है चलो बई तो कैरी का आपको रिप्लाई देना है कमेंड बॉक्स में नीचे आपको देना ठीक है उसका रिप्लाई मैं जरूर देने की कोशिश करूंगा तो चलिए हम लोग ऐसे पढ़ते ही रहेंगे और आगर आप नए हैं तो कर लेजे और यदि पुराने हैं तो दोस्तों को कुछ किचिए जादा जादा करने हमारी हमारे देर मैं तो अट घ्रकेट की और और बहुत अच्छा लग रहे हैं ठीक है हम लोग ऐसी बढ़ते रहे और आपके लिए नए-nay टॉपिक की हम लाने वाले हैं सभी का रही का झाल कर दो पर जब ए दो ऑजतका है